Solution to pollution is a people's human revolution. जी हाँ दोस्तों, अब इस पोल्यूशन से बचने का केवल एकमात्र उपाय लोगों की मानवीय क्रांति है, जिसका सरल अर्थ है कि हम इंसानों को इंसानियत बरतनी होगी। दोस्तों, आज पोल्यूशन के बारे में लोग जानने लगे हैं और उससे बचने के लिए उपाय भी करने लगे हैं। लेकिन क्या आज से 10-12 साल पहले यह स्थिति थी? बिल्कुल नहीं, कोई अवेयरनेस न था। तभी हमारे आने वाले स्पीकर, जिन्होंने पोल्यूशन के कारण एवं गंभीर परिणामों के अभ्यास करके सस्टेनेबल सॉल्यूशन के ऊपर काम किया, और मुझे गर्व है कि आज एमसीएल इस सॉल्यूशन से प्रकृति और मानव दोनों के कल्याण करने जा रहा है। इस आविष्कार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले इस व्यक्ति को, जो हमारे आज के स्पीकर भी है, उनका मैं स्वागत करना चाहता हूं। तो चलिए दोस्तों, आमंत्रित करते हैं technocrat, optimistic, executive director of MCL, miss Prachi Dhole.
Good morning, नमस्कार। एमसीएल परिवार में एक बार फिर से मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। और चलिए हम बढ़ते हैं आज के वेबिनार सेशन की ओर। आज भारत में हमेशा सेवेंथ नवंबर एक नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे हम मनाते हैं पूरे भारत भर में। Seventh November was the day कि जिस दिन मैडम क्यूरी उनका जन्म हुआ था और उन्होंने पूरे दुनिया को, विश्व को रेडिएशन का संशोधन करके दिया था। रेडिएशन वही है जो कि ट्रीटमेंट फॉर द कैंसर जिसको यूटिलाइज किया जाता है, तो उन्हीं के सम्मान के लिए हम हर साल ये दिन मनाते हैं। अभी अगर हम कैंसर की बात करें भारत में स्पेशली, तो पूरे दुनिया में भारत कैंसर के लिए नंबर थ्री रैंक पे आता है। आज भारत में हर साल दस लाख नए कैंसर पेशेंट्स जो है वो गिने जाते हैं और हर पांच मिनट में एक व्यक्ति को कैंसर डिटेक्ट होता है। उसी के साथ में छह लाख लोग उसमें से हर साल वो हम उन्हें बचा नहीं पाते। अगर हम ये सोचते हैं कि ये क्या डिसीज है और ये आज के इस एरिया में इसका ज्यादा क्यों इंक्रीमेंट हो रहा है, तो इसके तीन रीजन है। नंबर वन है हमारा लाइफस्टाइल। हम अभी जिस तरीके से फूड कंज्यूम करते हैं, package food, then junk food and जो रेडीमेड फूड होता है जिसमें केमिकल प्रिजर्वेटिव्स ज्यादा होते हैं, this is the number one reason. Number two is chemical farming, जो हमें पता है इवन दो हम फ्रेश फूड खा रहे हैं बट उसमें केमिकल फर्टिलाइजर का इतना उपयोग होता है कि उसके वजह से जो कार्सिनोजेनिक फैक्टर्स है वो अपने बॉडी में बढ़ते हैं। And number three is pollution, air pollution, water pollution, even the soil pollution. This is the reason of cancers in India and all over the world. अभी अगर हम इसके सोल्यूशन के बारे में सोचते हैं तो फर्स्ट इज कि अभी जो जिनको हुआ है उसका ट्रीटमेंट और ट्रीटमेंट के लिए देखते हैं तो भारत में जिनके पास में बहुत ज़्यादा या जो अपर लोग हैं, वो अब्रॉड जाते हैं और करोड़ों में इसका इलाज करते हैं। लेकिन जब हम भारत की बात करते हैं और भारत की जो लोअर मिडिल क्लास है, जो विलेजर्स है, अगर उनकी बात करते हैं तो उसमें जो है, यहाँ पे ही ट्रीटमेंट और हमारी जो भारत का एंशियंट नॉलेज जिसको हम ग्लोरी ऑफ़ इंडिया भी बोल सकते हैं दैट इज़ आयुर्वेद. तो उसका जो है वो इंट्रोडक्शन होता है। और आज मैं स्टोरी आपको ऐसे ही इंसान की बताने वाली हूँ, जिसके, जिसको हम नेचुरल हीलर ऑफ़ इंडिया भी बोल सकते हैं और जिन्होंने आज तक कितने सारे लाखों लोगों का इलाज जो है वो भी मुफ़्त में किया है। जिनका नाम है वैद्य नारायण मूर्ति, जो कि कर्नाटक के शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में बिलोंग करते हैं। और इनका जो है, अगर हम ये बोलते हैं कि इन्होंने ये कैसे किया तो इनका वो रोज सुबह उठते हैं और जिन उनके जो आजू बाजू के जितने भी फॉरेस्ट है या जंगल है, उसमें से वो उसकी टहनियाँ, पत्ते, फ्लावर्स ऐसे तोड़ के लाते हैं और उसका मिश्रण बना के वो मरीजों को देते हैं। और अगर मरीजों की बात करें तो ये एक हफ़्ते में 2000 लोगों का ट्रीटमेंट करते हैं। और इनका रिकॉर्ड ऐसा है कि आज तक जितने भी इनके पास लोग आए, भले ही वो कितना भी सीरियस कोई भी बीमारी क्यों ना हो, सो एट्टी परसेंट उन्होंने लोगों को क्योर किया है। और जब इनको ये पूछा गया कि आपको ये नॉलेज कहाँ से मिला, तो इनका चौदह जनरेशन से वो यही काम कर रहे हैं। और जो इनका, इनके पास जो नॉलेज है वो 400 साल से भी पुराना है। इनकी ऐसी ऐसा हेरिडिटरी है कि वो अपने जो बच्चे हैं, जो नई पीढ़ी है, उनको वो ट्रेनिंग देते हैं और ये ट्रेनिंग 40 साल का होता है। 40 साल के बाद भी ट्रेन होने के बाद में उनके नीचे उनके जो बच्चे हैं वो काम कर सकते हैं। तो इस तरह जो भारत के विलेजर्स है या बहुत सारे लोग हैं, इनके पास आके अपना इलाज करते हैं। यही नहीं, भा, भारत के बाहर से इंग्लैंड, यूएस ऐसे कंट्रीज़ के लोग भी आपको फॉरेनर्स भी इनके पास दिखेंगे। अभी रिसेंटली 2020 में एट द एज ऑफ़ 81 उनका मृत्यु हुआ। उसके बाद में उनके जो लड़के हैं जिनको उन्होंने ट्रेनिंग दिया था वो अभी ये काम करते हैं। तो दिस वाज द स्टोरी कि हमारे पास में एंशियंट नॉलेज और एंशियंट uh, हेरिटेज इस प्रकार से है कि हम कोई भी बीमारी हो या मेडिसिनल वैल्यूज हो जो भी हमारे पास में बहुत ज़्यादा है। After Covid nineteen World Health Organization ने भी भारत को botanical world botanical garden of world ऐसे करके बोला है। और जितना भी हमारा एक्सपोर्ट था हर्बल्स एंड मेडिसिनल प्लांट्स का वो 80 परसेंट बढ़ गया है। यही नहीं, अभी जो अपकमिंग इंडस्ट्री है हर्बल एंड मेडिसिनल प्लांट्स में, उसका बिलियन डॉलर इंडस्ट्री में in the recent few years categorization किया जाएगा इन टर्म्स ऑफ़ एक्सपोर्ट।
और इसी तरह जब हम समझते हैं कि भारत की जो छोटी छोटे गांव है या उसमें भी जो छोटे छोटे एरियाज है जो कि मेडिसिनल एंड हर्ब ये ऐसे प्लांट्स के लिए फेमस है, तो एमसीएल हम प्रोजेक्ट्स की जब बात करते हैं जो कि एक तालुका में रहेगा, जो एक विलेज में रहेगा, तो उसका भी काम यही रहेगा कि पहले number one is the organic farming. हम जितना भी केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड यूज होता है इसको हम ऑर्गेनिक फार्मिंग में कन्वर्ट करेंगे। नंबर टू, जितने भी हमारे ये प्रिजर्व है जो एंशिएंट नॉलेज है उसको हम प्रिजर्व कर रहे हैं। एंड नंबर थ्री, ट्रीटमेंट नहीं लेकिन हम जड़ से कैंसर को पूरे दुनिया से मिटा सके। तो अभी ये जो एमसीएल का बिजनेस मॉडल है इसके जो इंजन है, तो अभी मैं वही इंजन को बुलाना चाहूंगी डॉक्टर डॉक्टर श्याम घोलप सर को, कि जो इस बिजनेस मॉडल को बेहतर हम कैसे कर सकते हैं ये हमेशा हमें बताते हैं। So let's welcome now the advisor and strategist and planner of doctor Shyam Gholap sir. Thank you.
Thank you दोस्तों, नमस्कार। <clears throat> मैं डॉक्टर श्याम घोलप फिर से एक बार आपका इस ट्रेनिंग सेशन में स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ हैं और आप अपने साथ अपने परिवार का, यानी घर का परिवार और एमसीएल परिवार दोनों का ख्याल रख रहे हैं। मैं यह भी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एक घंटा बहुत अच्छी एक्सरसाइज कर रहे हो, अपने हार्ट।